बुड बॉनिंग, स्वागत आप सभी का Study India YouTube चेनल पर तो आईए शुरू करते हैं आज़म 23 अक्टूबर 2018 के Current Affairs अगर अब तेक आपने हमारे चेंग को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजिए और नए वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन बटन पर क्लिक करना ना भूले तो आई देते हैं Current Affairs का पहला क्योशन पहला क्योशन है भारती कप्तान विराट कोहली ने ODI में कौन सा सतक लगाया है इसके चार ओप्सन है ओप्सन है 35 सतक, ओप्सन B 36 सतक, ओप्सन D 34 सतक तो इसका सही answer है ओप्सन B 36 सतक भारती कप्तान विराट कोहली ने ODI में 36 सतक लगाया है विराट कोहली अब तक ODI में 36 सतक लगा चुके हैं और टेस्ट मेंज में चोईस सब्सक्राइब लगा चुके हैं आई देखते अब next question next question है आजाद हिंद सरकार की साफना के कितने साल पूरी हो चुके हैं इसके चार option है option है 13 साल option B 14 साल option C 15 साल option D 16 साल तो इसका सही है answer है option C 15 साल आजाद हिंद सरकार की साफना के पिछेतर साल पूरी हो चुके हैं आई देखते अब next question A.S.N.Hockey Championship 2018 किस देश में आयोजित हो रही है इसके चार option है option है ब्राजिल में option B ओमान में option C फ्रांस में option D इटली में तो इसका सही answer है option B ओमान में A.S.N.Hockey Championship 2018 ओमान में आयोजित हो रही है आई देखते अब next question राश्टी पुलीस दिवस पर National Police Memorial का उदघाटन किस ने किया है इसके चार option है option है उपराश्टपती वेकेया नायडू ने option B प्रधान मंतरी नेंदर मोदी ने option C है राश्टपती रामनात कोविंद ने option D अरविंद केजरिवाल ने तो इसका सही answer है option B प्रधान मंतरी नेंदर मोदी ने राश्टी पुलीस दिवस पर National Police Memorial का उदघाटन प्रधान मंतरी नेंदर मोदी ने किया है और कहां किया है नए दिल्ली में आई देखते हैं नेक्ष्ट कोशन नेक्ष्ट कोशन है किस टीम ने विजे हजारे ट्रोफी 2018 जीती है इसके चार उप्सन है उप्सन है मुंबई ने उप्सन B राधिस्थान ने उप्सन C गुजरात ने उप्सन D विदर्ब ने तो इससा है आंसर है उप्सन A मुंबई ने मुंबई ने विजे हजारे ट्रोफी 2018 जीती है अगर वीडियो सेसे न अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और सेर करना ना भूले आई देखते हैं अब नेक्ष्ट कोशन अफगानिस्तान की संसत का नाम क्या है इसके चार उप्सन है उप्सन A कांग्रेस उप्सन B मजलिस उप्सन C असेंबली उप्सन D सोरा तो इसका सही आंसर है उप्सन D सोरा अफगानिस्तान की संसत का नाम सोरा है आई देखते हैं आँग नक्ष्क को संड़े माचाल परदेस की राजदानी सीमला का नाम बदलकर क्या रखने का विचार किया जा रहा है इसके चार उपसें ड़े और माला, और प्सन ब जामला, और जामला, और परियागराज, और ऑपसन डे किस्ट माला तो इसका सही answer है option B स्यामला हिमाचल परदेश की राजदानी सिमला का नाम बदल कर अब स्यामला रखने पर विचार किया जा रहा है और जिसके हिमाचल परदेश के चीफ मिनिस्टर है वो है जेराम ठाकूर आई देखते अब next question भारत की सायना नहेवाल डेनमार्क ओपन बेडमिंटन टूनामेंट में कौन सा पदक जीती है इसके चार ओप्षन है ओप्षन है गॉल्ड मेडल ओप्षन भी है सिल्वर मेडल ओप्षन सी ब्रोंज मेडल ओप्षन दी है इनमें से कोई नहीं तो इसका सही answer है ओप्षन B भारत की सायना नहीं वाल डेनमार्क ओपन बेडमिंटन टूनामेंट में सिल्वर मेडल जीती है और डेनमार्क ओपन बेडमिंटन 2018 की उजीता है ताई जू यंग आई देते हो नेक्ष्ट क्योशन नेक्ष्ट क्योशन है सबरी माला मंदीर में सबरी माला मंदीर में वो है सबरी माला मंदीर में पर्यास करने का पर्यास करने वाली रहाना फातिमा को मुस्लिम समदाय से निस्कासित कर देया गया है और जो सबरीमाला मंदिर है ये कहा है थे थे? केरला में और इस मंदिर में अयप्पा स्वामी की मूर्ती रखी हुई है आई दखते हम नेक्ष्ट कोशन नेक्ष्ट कोशन है वर्ल्ड रेस्लिंग चैंपियन्जिप के सेमी फाइनल में भारत के कौन से खिलाड़ी पहुचे है इसके चार उप्षन है उप्षन है सुसिल कुमार उप्षन भी योगेश्वरदत उप्षन सी बजरंग पूनिया उप्षन डिये अमित कुमार उप्षन सी बजरंग पूनिया वर्ल्ड रेस्लिंग चैंपियन्जिप के सेमी फाइनल में भारत के बजरंग पूनिया पहुचे है और जो ये वर्ल्ड रेस्लिंग चैंपियन्जिप ये का हो रही है वुड़ापेस हंगरी में और कभ से कभ तो को रही है यह हो रही है 20 अक्टूबर 2018 से 28 अक्टूबर 2018 तक आज का वीडियो इसमापत होता है अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक, कमेंट और सेर करना ना भूले और हाँ, अगर अब तक आपने स्टेडी इंडियो यूटूब चरों को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और फिर मिलते हैं हमारे अगले करन्ट अफ्यर्स में तब तक के लिए थेंक्यू